तो ये हैं इडिया की सबसे सस्ती भेलपूरी जिसे बेशती है दिली के सुनील सेथी अंकल या ने अंकल कहा है या तिरे से चार सल फोट हो गा दूसी द्रब ये है इंदोर के मिस्टर भेल भंडारी की एक लाग रुपे वाली भेल तो आज की वीडियो में मैं ट्राइ करने वाला हूँ चीप, मीडियम और एक्स्पेंसिब भेलपूरी जिसमें आज की दिन की पहले माने इंडिया की सबसे सस्ती भेलपूरी में खाने आया हूँ एक ऐसे 22 साल के नौज़मान की दुकान पर जिने डेली उनिवर्स्टी जहां इनका स्टॉल लगता है वहां पढ़ने वाले सभी चात्रे सुनील शेटी अंकल के नाम से जानते हैं ये बूंदी वैसे अंकल आपकी उमर क्या है उमर मेरी बाइस साल अतना जवान रहने का क्या राजा एंकल मेरी खुबसूरती और जैसे अस्ट्रेलियन क्रिकेट टीम को भाई कोई वर्ल्ड कंप में नहीं हरा सका ना इन अंकल को बातों में नहीं हरा सकता तो अधर अंकल जी प्रणाम नहीं नहीं यह दिशी comparmat अमत करो गयर इंग वात करो अथी करो अफ। इंगीज करो अओं में परनाम पर नूम नहीं हमाग गोड़ भेलपूरी फोकस करते हैं मैं अंकल बेलपूरी को अब मैं को बटाओ किस तरह आ synergy ब्लाने को बताने कर युपा अब अगल मैं चेक्बुक करी गरता हूं अपने साथ जो बता सकते हो वो तो बताओ अपनी बेलपूरी के बारे में वैसे जो जो चीजे आप बता सकते हो यह मुरमुरा यह पाप्टी यह यह बूंदी यह नट्स है यह दनिया यह हल्दबानी का अलू ठीक है और यह मेरी मिर्ची यह कैसे मीठी वाली चटनी कैसे बनाते हों और अपने नियुक्ति लव मेरी श्तिया आप तो हुआ यह नहीं बड़ी जगा मार खाई बड़ी जगा ठुकाई बड़ी शेटिंग नहीं हुई अच्छा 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 इस वीडियो में ना मैं सिरब आपकी मेल पूरी अच्छा इसा क्यों मेरे लिए एक प्लेट बेलपूरी पीस रेडी कर दो किते रुपे प्लेट हैंगल 60 रुपीज एंगल काफी यार तिरो कोई जटकल लग गया तब वैसे शाट रुपे बहुत सस्ती है यह तो 2000 की बात करता हूं अच्छा थीग है वह पाइस तर में गय भी थे यह अगप कर रहें नहीं जाओंगा अब अब बढ़ी है शुक्रिया अंगल अंगल तिशू पेपर मिलेगा तिशू रखते नहीं अंग्रेजी बोलते हैं तिशू नहीं रखते अंगल वैसे भेलपूरी के अलावा और क्या अच्छा थीख है चलो टिशू नहीं मिलेगा यहां तो देखा मैंने बताया था ना अंकल की चटपटी बातों के बारे में सैंपल आप लोगों ने देखी लिया होगा मीनवाइल यह है अंकल की इंडिया की सबसे सस्ती बेलपूरी हाला कि मैंने सबसे सस्ती बोलतो दिया राहूल मेरे को थोड़ा बोड़ डाउट हो रहा है यहां साथ रुपे की सबसे सस्ती होगी मतला बहुत शेहरों में आप बताओ भाई आप कितनी सस्ते वाली बेलपूरी खाते हो हमारे पास जो सबसे सस्ता ऑप्शन था वो यही था हम कुछ नहीं कर सकते पाइसी ब्रो भाई बेलपूरी टांगी है और टांगी से जादा ना स्पाइसी है हमते है मेरे मुँ में दुहें चूड़ गए ये स्नाक्स बोहते है जो आपना मुह चट पड़ा गरनेका था तो उसके साथ से इस परफेक्शन ये बेलपूरी इस निर परफेक्शन चलते अपनी मीडियम लोकेशन पर तो यहां हम ड्राय करेंगे अपनी मीडियम रेंज की बेलपुरी जो मिलती है इस लग्जूरियस फाइस्टार होटेल उबरॉय के 360 डिगरी रेस्टांट में लेकिन आपको ना सप्राइस कर देता हूं एक इंफरमिशन देखे कि हमारे आज की द पर हमने इस वीडियो में दो मोस्ट एक्सपेंसिव ट्राय करी थी इंडिया की अगर वो वीडियो आपने नहीं देखी तो जा के देख लेना अभी इनका हाइटी बाला डाहिम चल रहा है और यहीं पर इनके मेनियो में आपको सेव पूरी जालमुरी ये दोनों और अप्स लेकिन लाश्ट लोकेशन की बेल पूरी फ्रांस से आती है और चटनी फ्लॉरीडा से ऐसा क्या है भाई देखेंगे साथ में देखेंगे है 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 हुआ दस हो आली जाल मुरी में और ईर को लिए दिफरेंस लगर आपट metlı यहां खासिじゃ आप हुँ में टे वाइट यह विल्कुल बिल्कुल घर वाली परपारेश्वन्हें और जो स्ट्रीट साइड वाली परिक्रेशन बिल्कुल सेम लग रह Comay सेफपुरी एक और हमने और करी है, उसको भी ट्राय देके देखते है हमने सोचा जाल मुरी सिंस मेरे डेश की नहीं है तो एक ट्राय और देना मनता है तो हमने सेफपुरी और कर ली जो हमने पिछली दुकानों बर भी खाई थी दाट वर्ज बेलपुरी और इसका प्राइस है 600 रुपरी तो यह भी नहीं है कुछ सस्ता देते है के सब पुछ ऐसे महंगा महंगा ही देते हैं 600 रुपरी के पांच पापड़ी सो की एक है लेकिन पता है पैसे किस चीज के है प्रेजन्टेशन के जो तो देख रहा है पापड़ी के उपर सुंदर से आय है सजा के जो दिया है ना वैसे स्ट्रीट वाला भी ऐसे ही देता है या सेफ पुरी तो झाले खाया जाए प्रिस्पी पापड़ी, मसालेदार आलू, चटपड़ी आलू इंफाक और चटनिया बहुत ही बहती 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 है इंशनी मेरे को इतनी पहसंद नी आई बट फिर भी अगर मुझ से बूचेंगा इस टेस्ट के भी I would not like to give 500 रुपीज पहुत जादा एक जाए पहुत जा अब कर ले नीची है तो चलो चला जाए गाईज यह हमारी चीप में एक्सपेंसिव वीडियो में पहली बार होने जा रहा है कि कोई मोस्ट एक्सपेंसिव लोकेशन किसी फाइफ स्टार होटेल में बलकी सड़क किनारे दुकान पर मिलती है बाई मेरे को भी यकीन नहीं तो फिर चली आपको लेकर चलते हैं मूस्ट एक्सपेंसिव भेलपूरी खिलाने जो कि इंडिया के सबसे साफ सुत्रे शहर इंदौर में मिलती है और जिस दुकान पर यह मिलती है न उसको मैं क्या पूरा इंदौर जानता है क्योंकि इंडिया इस गाट टैलेंट में भी अगर आप खाएंगे तो आप बिल्कुल लाने के लिए तयार हुआ ही पर तो यार धार, सलाकार, दुआधार, जिलाधार इंदौर के मिस्टर भेल भंडारी अपनी भेल पूरी के साथ कुछ ऐसा खेल खेलते हैं, ऐसा खेल खेलते हैं कि कुछ आम इंग्रीडेंट्स और असली सोने के साथ ही अपने कस्टमर्स के लिए तयार करते हैं, महालक्ष्मी गोल्डन भेल विद 24 केरेट गोल्ड Mr. भेल भंडारी जी स्वागते डिली से आपको डूनते डूनते आयों मैंने जुनता को बोला कि मैं सबसे एक्सपेंसिव भेल दिखाऊंगा और आप खुद अपने मूँ से बता दो कि वह भेल कितने की है यह वर्ल की सबसे एक्सपेंसिव भेल है और वर्ल्ड की सबसे एक्सपेंसिव भेल सिर्फोरसिल्फ आपको मिलेगी Mr. भेल बंड़ारी इंडीय आना पडेगा, इंद और आ पड़ेगा, अध्यपरदेश में आना पड़ेगा और इस बेल की कीमत होने वाली एक लाख रुपाय, पूरा वीडियो देखिए, सारी जानकारी मिलेगी, सबसे पहले आ गई है हमारी है हरी पॉर्टर की तपेली, आ रहा है यह अफगानिस्तान के प्यास, अफगानिस्तान के? हाँ, यहां से हम मसाले देते हैं, वहां से उनसे यह ले आतने है, यह मंगल गरह के टमाटर है, अच्छा थीक है, उसके ओपर यह चंद्रमा ही ककडी है, किसकी? चंद्रमा से आई हुई ककडी, चंद्रमा पे ककडी आ उग रही है, बिल्कुल उग रही सा, अभी तक में नासा ने बिली ढूंडा, उन लोग को हमने छुपा के शेफ ने आज तक मुझे जस्टिफाइ नहीं करा कि उनकी चीज इतनी महंगी क्यों है, लेकिन आप जो बारीकी से चीज में बता रहे हो ना कि यह इतनी महंगी क्यों है, वो ट्रांस्पेरेंसी मेरे को पसंद आई है, रखना भी चाहिए है, मैं लोग साथ में क्रिकेट मेरे मोसी के लड़के हैं, मिशेल भावी इंदोर की हैं, मिशेल भावी इंदोर की हैं, इतना नीजी इलेशन है, बहुत ज़्यदा था, उनका मेरा चेहरा मिलता हो दिख रहा ना, कमेंट बॉक्स में लिख दो भाई, यह माननी रहे है, यह नशीली पत्तियां आ गई है, बिल्कु नशीली पत्तियां, अलाउड है सरी हैं? अलाउड, तो क्या है सर, जो ओरिजिनल माल है वह बजार में मिल ली रहा किसी को भी, जो सप्लाई करने वाले हैं, वो कुछ नहीं करने हैं, बजार से धनिया पत्ति ला रहा है, दस बीस रुपे के उसको सुखा रहे है, तो नौजवानों से हमारी दर्खास थे कि बिल्कुल भी इन चीजों में ना पड़े धनिया पत्ती खिला रहा है सुन रहा है यह रेडी अभी नहीं रेडी अभी तो बेज बना इसका तो यार धार सलाकार दुआधार जिलाधार सारे लोग तरयार हो जाए खबरदार क्योंक अब आने वाली आपके लिए चोईस करए गोल्डन प्लेट नॉर्थ कोरिया के पोटेटो से बनी हुई चिप्स अच्छा यह इरान की कचोरिया सर अब देखिए यह आ रही है इटली की चटनी समधिया यह हमारे राहूल भाहिया लेकर आते हमारे लिए लिए लाहूल भाह आपने मेरे को जीत लिया सर बद देली तो जीतना है सर भेल तो सभी खिला रहा है आपकी शादी हो गई वन्ना क्या इरादा भाही का भेल की सबसे खास चीज़ आने वाली है वह 24 के रिट गोल्ड का वर्क इससे तो इन पर यह भेल भी बहुत सुंदर लग रही है या बिल आपने बारे में आपको ना इक बात बता दू कि हम लोग हर चीज से इंपरेस होते है लिए बट माई होल डिसीजन लाइस ओन दे मोस्ट एक्सपेंसिव का टेस्ट यह देखते है कैसी है राए फ्रूट् अच्छा अभी यह तो टेस्ट करें अच्छल गोल्ड अब लेट्स डिग इंटू अब लेट्स डिग इंटू अच्छल स्टाफ इंद और में वेल इतनी पॉपिलर क्यों है मिलकुछ इसको खा के समझ में आगया आगास पहली बार ही होने जा रहा होगा कि हम चीप में एक बेस की वैसे बागी अगला क्या एक्स्पेंसिव हमें उखाड़ना है कमें सेक्षिन में बताना और फिर मिलेंगे आपको अगली वीडियो के साथ टेक्या गाइस बाइबाइबाइबाइ मैं खाता हूं जी इतनी खाई जाती है मुझसे